अजय को अजय को अजय को अजय को नमस्कार साथियों गुड इमनिंग स्वागत और अभिनंदन आप सभी का आपके अपने परतिग्या परिवार में और हमारा जो सेशन चल रहा है आईए उसी सेशन को बढ़ाते हैं आगे पुराने पेपर हम सोल कर रहे थे और इसी कड़ी के अंदर आज हम करेंगे पेपर न और आपको कोन से टोपिक में कितना क्या पढ़ना है वो भी आपने जान लिया इशी करम के अंदर बढ़ते हैं आगे ताकि आप किसी भी एकजाम की तेयारी कर रहे हैं तो वो सारे एक सारे पेपर आपके सामने आते रहे हैं आज इ joints गड़ी के अंदर आद हम चर्चा करें करेंगे और वो करंगे एलेशे का एक पेपर हुआ था पसूधन सायक का आप यह से बहुत सारे से टूडेंट है जो एले शेक की भी तयारी करते हैं तो कि वशो दन साय कि आप मैंसे यो तयारी कर रहे हैं उनको तो पेपर देखना ही है साथ में चाहिए कोई भी किषी भी competition की तयारी कर रहे हैं उनके अंदर राजस्तान जिक्चे जो question आए थे वह बहुत ही शांदार क्योंशन थे इसलिए मैंने सोचा को लेकर आ रहे हैं अच्छार इस पिरी हाँ बिल्कुल डेट सारी आ गई यह बिल्कुल कहां ता सही कह रहे हैं टेट का तो मतलब यह मान के चलिए कि सरकार ने पता नहीं कौन सा नशा कर रहा है वाकि सारे एक्जाम सित्वर और अक्टुमर में करवा रहे हैं और सित्वर के अंदर इसकूल ने भी ओपन हो रही है इसकी बजाए तो जो बच्चे हैं उनके छुट्टियां और रख देते दो महीने की क्योंकि एक्जाम कराने के लिए शेंटर तो चाहिए तो दो महीने की साथ- आज जाएगी अच्छा आइक कोड के पर नहां बिल्कुल सभी के सभी के लिए इंपोर्टेंट चलिए फिर शुरू करें सेशन तली हाँ हाँ पता नहीं कौN सभी अच्छा पिश्बाल तो दिन्यमाद आपका कसा मिलकोल कि देकिए पूराने समय अपकी एक्जाम के लिए पस्तु धन शायक इसके अंदर राजस्तान जिक्ये के 40 कुशन आते और अच्छे कुशन थे इसलिए मैं नहीं सोच है यह भी कर लेते चलिए फिर शुरु करते हैं से सेशन और सुरु करते हैं वहां से जहां जिक्के की यह देखी लीजिए आपके सामने रहा कुशन नंबर फास्ट और राजस्तान जिक्के का पहला कुशन यह लीजिए उछा गया है राजस्तान में शंतित किशान अंदोलन कहां से आरंब हुआ था अच्छा कुशन है लेंग्वेज को पकडना है उसन पूच रहा है राजस्तान में शंक्तित किसान अंदोलन कहां से प्रारम हुआ था विजूलिया से अलवर से बेंगु से या फिर शिक्कर्षे बताइए फटाफट राजस्तान में शंक्तित किसान अंदोलन कहां से शुरू हुआ था बिल्कुल शाबाश शाबाश सत्यवीर रूपकमर दिपक संजू बिल्कुल अच्छा कांता गुजर आरेश वाड़ा करवाएं चलिए कोई नहीं नेक्स टाइम वो करवा देंगे कल आरेश का लेकर आएंगे ठीक है बिल्कुल शाबाश सभी के राजस्तान में शंक्तित जो किशान अंदोलन था वह आपके कौन सा था याद अखना बिजोलिया किसान अंदोलन और अच्छी बात आप सभी जानते हैं चम्मालीस वर्षनों तक चला था ये इसे लिए से भारत का मेराथन किशान अंदोलन भी कहा जाता है 1897 शे शुरू हुआ था और जो 1941 तक चला था और याद अखना ये तीन चरणों में हुआ था पहले चरण के परमुक थे शादू शितारामदास दूसरे चरण के थे विजेशिंग पतिक जिनका मूल नाम भूप्षिंग गुजर हुआ करता था और तीसरे के थे च्यार वक् पूछा गया था राजस्तान का वेह किशान आंदोलन जिसका आगास तो उत्सा वर्दक हुआ था लेकिन अंत बड़ा दर्दनाक हुआ था याद रखेंगे कौन सा है बिजोलिया और बिजोलिया इस्तान कहां पर होता है तो याद रखना भिलवाडा के अंदर वैसे विंद्यावली और विजोलिया की इस्तापना की थी अशुक परमार ने इसने की थी अशुक परमार ने तो बहुत शारी बातें यह आप याद रखेंगे ठीक है तलिए बात करते हैं अगले क्यूशन को लेकर क्यूशन नमर 2 आपके सामने अच्छा क्यूशन है इजी सकता है आपको दिक्कत होती लेकिन यहां पर तो पूछ रखा है वहिस्तान जो अपने मर्दा सिल्फ टेरा कोटा के लिए परशिद है मुलेला के थून पग्रू या शांगाने फटाबट बताई कौन सा है इसाबाज शाबाज शाबाज और एक बार जो भी हमारे साथ हैं वो शेशन को लाइक और शेयर कर दीजिए फटाबट कर दीजिए तलिए वे इस्तान जो अपने मर्दा सिल्फ टेरा कोटा के लिए देखिए एक्जामिनर सीधा पूसता है टेरा कोटा के लिए परशिद है तो याद रखेंगे कौन सा गाउं है मुलेला गाउं या दखना मुलेला गाउं नाराशमन के अंदर एक बार ये भी पूछा गया है कि मुलेला गाउं के अंदर जो टेरा कोटा है इसके परशिद कलाकार कोण है इसके परशिद कलाकार याद रखेंगे मोहनलाल मोहनलाल कुमावत इसके क्या है है पर्शिद कलाकार अच् pokla for में आप सभी जानते हैं अब यहां की तो पर सिद है आपके मसूर्या श्वाडि पंसूर या शाड़ी तांगी है केथून कोटागी सांगानेर की सांगानेरी प्रिंट है और बगरू की बगरू प्रिंट है और बगरू कहां पर है जैपूर के अंदर अच्छा क्यूशन है भई एक्जामनेर पूस्ता है ठीक है चलिए चलिए बिल्कुल बिल्कुल मौहुल लाल कुमावत है जई बिल्कुल सही बाद लिए अगला क्यूशन क्यूशन नमर 83 आपके सामने अच्छा क्यूशन 83 राजस्तान के संतंतरता आंदोलन के दोरान गिरबतार होने वाली राजस्तान की पहली मैला पहली मैला जो सवंतंतरता आंदोलन के तेहित गिरपतार हुई थी नगेंद्र बाला रतन सास्तरी अंजना देवी चोदरी या फिर रम्मा देवी पांडे बताइए इसका राइट आंस्वर क्या होगा हाँ उसमें कभी अच्छा अच्छा बिल्कुल बिल्कुल तर लिए बताई इसका अंसर विजय जाखड पुजा चोयल प्रेम निलम महेश पापा का लाडला अच्छा पुन्नम रूप कमवर्शत्य वीर फिल्कुल शाबाश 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 राजस्तान के सहुतंता अंदोलन के तेहित गिरपतार होने वाली पहली मैला कौन थी तो याद अखना अंजना देवी चोदरी ये जो अंजना देवी चोदरी है ये क रिटा चोदरी क्या नाम है रिटा चोदरी और रिटा चोदरी वर्तमान के अंदर आपके मंडावा शीट है जुन्जनु के अंदर वहां से कांग्रेश से क्या है विदाइक है राजस्तान में जो पर्थम बार उप्चुना हुए थे वहीं पर विजय हुई थी कौन रिटा चोदरी जो अंजना देवी चोदरी की क्या है पुत्री है मंडावा से है कांग्रेश की है मले सलिए अगला क्यूशन देखिए 84 कि इसन नमर 84 अच्छा फेक्ट है कि पूछ रहे एकीकर्थ राजस्तान के निर्माण में मतश्य संग मतश्य संग में सामिल जिल्ले थे पताईए मतश्य संग राजस्तान का एकीकरण आप सभी जानते हैं कितने चर्णों में हुआ था साथ चर्णों में कितने चर्ण थे वई साथ चर्ण और इनी चर्ण में से पहला चर्ण था जिसका नाम था मतश्येशंग आपको पुछा जाए मतश्येशंग नाम किस ने दिया था तो के एम मुंसी ने दिया था कन्या लाल मानिके लाल मुंसी ने दिया था मत्तर सिसंग का गटन कब हुआ था तो याद अकना 18 मार्च 1948 और इसके अंदर चार रियाशतों को मिलाए गया था कौन कौन सी तो वो थी आपके अब धोख कौन सी थी भई अब धोख A से अलवर है B से भरतपूर है दो से धोलपूर है और K से करोली है और एक ठीकाना भी है जिसका नाम है निम्राना मतलब आप्शन नमबर D is correct आश्वर अब धोख ठीक है एक ये ट्रिक है अब धोख और एक है सब धोख देखिए एक तो है अब धोख और एक है सब धोख सब धोख में है शवाई मादेपूर भरतपूर धोलपूर और करोली जबकि ये तो भरतपूर शंबाग है या दखना कौन सा है भरतपूर संबाग जो 4 जून 2005 के अंदर बना था वसुंद्र राजिक शरकार दुआरा तो नविन्तम संबाग भी पुछे तो भरतपूर संबाग है और राजस्तान का नविन्तम जिल्ला भी पुछे तो परताब गड़ है 26 जनवरी 2008 के अंदर और वो भी वसुंद्र राजिय की शरकार में बना था ठीक है यहां पर ऑप्शन नंबर डी इजे करेक्ट टांसफर ले लीजिए ऐटी फाइब नंबर क्यूशन पताईए किसे नंबर एटी फाइब दिक्तोर आया ना क्यूशन तो आराम से एक बार थमसब करके बताई क्यूशन आराम से दिख रहा है कोई दिकत नहीं है राजस्तान में 1857 की क्रांती के समय यहां के एज़े ज्याञ्य ट तू गवरनर जनरल कोण हुआ करते थे कप्टान बलेक हैंदी लोरेंस जोर्ज पैट्री लोरेंस और कप्टान हिश्कोट बहत ही शांदार क्यूशन बहत ही सांदार क्यूशन इसका आशुर बताई क्या हो गवर्नर जनरल और इस अमें गवर्नर जनरल कौन था तो आप सभी जानते हैं लोर्ड के निग इसी गवर्नर के अधीन वा करता था एज जी एजएंट्टू गवर्नर जनरल कौन वहा करता था एज़ेंट टू गवर्नर जनरल और आपको पुछे राज्य का फस्ट एज़ेंट टू गवर्नर जनरल तो याद अखना इब्राहिम लोकेट जिशा पड़ते हैं मिश्टर लोकेट के नाम से हमें तो पुछा गया है अटारा सो सत्ताउन के समय कौन था पत पेक्ट्रिक लोरेंस और इससे जस्ट पहले कौन था तो याद अखना हैंडरी लोरेंस और यह जो है अटारा सो सत्ताउन के समय एज़ेजी याद अखना ये कारवाहिक है परमानेंट नहीं था कौन था यह कारवाहिक जोर्ज पेट्रिक लोरेंस पुरा नाम याद रखें और एजजी के अदिन आप सभी जानते हैं पीए वा करते थे पॉलिटिकल एजेंट जैसे जैसे जोदपूर के अंदर पॉलिटिकल एजेंट कौन थे मेक मोशन कोटा के अंदर कौन थे बर्टन मेवाड के अंदर कौन थे तो आप जानते हैं सावर्स और उशी परकार यहां जैपूर के अंदर कौन थे इड़न तो इनके अधीन हुआ करते थे पॉलिटिकल एजेंट चलिए अगला क्यूशन भाई कुसे नमर 86 अब इतना इजी पूचा है कि बस पूचिये मत किशी के गलत ओने का कोई चांस नहीं है किशी के भी गलत ओने के कोई चांस नहीं है यहां यहां का भी क्यूशन आवेगा बिल्कुल आते हैं राजस्तान का एकिकन खाली जगें कितने चर्णों में हुआ है पता ही कि फर्स्ट कि पतश्य शंग नंबर दो पूर्वी राजस्तान शंग नंबर तीन स्यूंग्त राजस्तान शंग नंबर चार प्रहेत राजस्तान शंग नंबर फाइब स्यूंग्त प्रहेत राजस्तान शंग नमबर छे प्लिक से संसुख और नमबर शाथ नवीन राजस्तान को नवीन राजस्तान संग कितने हैं याद शायरण जिसके अंदर इमपोर्टेंट च्यार चरन हैं और इंट चार चरनों की डेट कई और याद अकनी हैं तो पहला तो है अठाव मार्च गूप उस्रमा बुआ था तीस मार्च को यह तीन तो याद अगना 1948 के अंदर है और यह 1949 के अंदर है यह साथ चरण है इंपोर्टेंट इक है विल्कुल विल्टिंटू कुशन था वही तलिया कुशन नमर 87 अब अच्छा कुशन है वही पताई यह मेवाड के महराना भुपाल सिंग किश्वरस में राजस्तान के महाराज परमुख बने थे बहुत ही शांदार कुशन पेले भुपाल सिंग राज परमुख बने थे लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है कब महाराज परमुख बने थे बताईए कुछन नमर 87 पताइए बेवाड के महाराना भुपाल शेंग किश्वरस में राजस्तान के महारास्ट परमुक बने थे पताइए इसका अंसर क्या होगा ठीक है ठीक है ठीक है देखिए महाराना भुपाल शेंग महाराना भुपाल शेंग का सम्मन्ध है मेवाड से कहां से है मेवाड से मतलब बात है उद्यपुर की तो आप सभी जानते हैं कि उद्यपुर का विले तो कब किया गया था राजस्तान के तीसरे चरण में तीसरे चरण का नाम क्या है तो स्यूंक्त राजस्तान संग ये कब आया था श्यूंक्त राजस्तान संग तो 18 अप्रेल 1948 इस शम्मे तो बने थे ये याद अखना क्या बने थे राज परमुक बने थे लेकिन लेकिन जब आगला बना था 30 मार्च 1949 को 30 मार्च 1949 को क्या बना था वो बना था आपके व्रहेत राजस्तान संग जिसमें विवाद हो गया था राज परमुक को लेकर इसलिए महारना भुपाल शिंग को क्या बना दिया गया था महाराज परमुक और याद अखना यह एक मातर ही एशे वक्ति हैं जो आज जीवन क्या रहे थे महाराज परमुक बने थे 1949 के अंदर आपसर नमबर शीज करेक्ट आंसवर अच्छ पूरा क्यूशन नहीं दिख रहा क्यों 87 पूरा नहीं दिख रहा क्या बताई यह पटापट क्यूशन नमबर 88 अब इसकी लेंग्वेश्ट में कैसे यह पेपर यह जो आया था एक्जाम के अंदर शेयम एजिटीज पताई यह जुन्नागड दुरक कहां इस्तित है जुन्नागड दुरक कहां पर है भई जैपूर में हैं उदेपूर के अंदर है जोतपूर में हैं य आप नहीं दिख रहा है क्या प्रता यह फटापड़ इसका आंस्वर क्या होगा जुन्नागड जुन्नागड जिसे कहा जाता है जमीन राजेवर क्या कहा जाता है जमींद्रा जेवर कहा जाता इसे जुन्नागड जिसका निर्मान करवाया था याद अखना रायशिंग ने और किसकी देखरेक में करम चंद की देखरेक में यह वही जुन्नागड है जिसके अंदर 33 क्रोड देवी देवताओं का मंदीर देवी दियमताओं का मंदिर तो याद अखना कहां पर है यहीं जुनागड विक्कानेर के अंदर जुनागड कहां पर है ओफर नमबर डीज करेक्ट आसफर विक्कानेर हाँ जुनागड वही अच्छा था हुत है मैं याद आ गया चलिए वो जुनागड जमींद्रा जेवर निर्मान राशिंग करम चंद की देखरेक में 33 करोड देवी देउताओं का मंदिर यहां पर है और साल कुछे तो कहां पर है आप जानते हैं मंडोर जोतपुर के अंदर बिल्कुल भई शाबाश हाँ बिल्कुल चलिए नेक्स देखे एटी नाइन अटी नाइन नमबर क्यूशन और अच्छा क्यूशन है भई पुछा गया है अजरक प्रिंट का शम्मंद कहां से है बालोत्रा से है बग्रुशे है पालिस से है या फिर बाड्मेर से है बताई अच्छा अच्छा प्रिंट का सम्मंद कहां से है बालोत्रा से पालिशे बग्रुशे या बाड्मेर से अच्छा अच्छा बताईए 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 देखिए अजरक प्रिंट पुछे या मलीर प्रिंट पुछे इसके अलावा आपको आजम प्रिंट पुछे आपको जाजम प्रिंट पुछे और चाए आपको एक दाबू प्रिंट ओ रहे ना दाबू प्रिंट पुछे इसमें से याद रखना है आज्जम प्रिंट जाज्जम प्रिंट और दाबू प्रिंट ये तो कहां पर है याद रखना चितोडगड में ये तो कहां पर है याद रखेंगे चितोडगड के अंदर ठीक है और अज्रक और मलिर प्रिंट ये दोनों ही कहां पर है तो याद रख अंस्वर लेकिन अ कि लेकिन i ame net लेकिन एक उसन दिलिट कर दिया मततब्यूंस कि सिनको डिलिट माना गया एले शेक्षटर का यह पर है मनिराम पर्डवास बिल्कुल जी नमस्कार कुंग न कर Avengers के अंदर गलत तो नहीं होता न अब आप में से बहुत सारे ऐसे हैं जो पढ़ते ही खुश हुए थे कि अच्छा चलो आता है लेकिन आगे चलकर हुआ क्या डिलिट तो इसका राइट आंसर बार्ड मेर है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुर और बाकी यह आज़म जाज़म और दाबू प्रिंट याद रखेंगे चितोड में है चलिए नेक्ट क्यूशन क्यूशन नमबर 90 बताइए पुछा गया है नो लखा दर्वाजा निम्लिकित में से राजस्तान के किश्किल्ले का एक भाग है बताइए देखिए वैसे यह नाव तो नव लखा है नव लखा दर्वाजा एक और याद रखेंगे वैसे नव लखा बंडार एक नव लखा किल्ला गणा एक और लिकूँ नव लखा जील अगे आंस्वर कहां पर है जाबाश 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 नव लखा दर्वाजा है ये तो आपके कहां पर है तो याद रखेंगे रन थंबोर किल्ले के अंदर है शवाई मादेपूर में नौलक्खा जो भंडार है ये है आपके चितोडगड में ये कहां पर है चितोडगड के अंदर नौलक्खा किला जो राजस्तान का एक मातर अधूरा किला है आज भी पूरा नहीं बना है ये है जालरा पाटन जालावाड में ये जालावाड के अंदर है नौलक्खा जो जील ह वो आपके बुंदी में है काँ पर है बुंदी के अंदर याद रखेंगे नौलखा नौलखा मंगा दे मारे एक वो भी है एक नौलख का हार भी है काँ पर पहनते हैं हाँ अब होगी अब सरकार का मतलब हुकुम आयो है पक मिंडिया थे सरकार का चलिए नौलखा दर्वाजा रन थंबोर नौलखा बंडार चितोडगड यह पुछे गए नौलखा किला भी जालरा पाटन जालावाड में हैं और नौलखा जील बुंदी में हैं चलिए अगला क्यूशन क्यूशन नंबर नाइंटीवन पुछा गया है धानवन दुरग खाली जगें के बीच इस्तित होता है कल क्यूशन था कौन सा कल क्यूशन था एक एकजामपल पुछा गया था कि निम्न में से धानवन दुरग है धानवन का मतलब होता है एशा दुरग जो मुरुस्तल में हो मुरुस्तल का म और सोनार की लाप सभी जानते हैं कहां पर है जशल मेर के अंदर तो ऐसे ही याद रखना है एक और फेक्ट याद रखना बड़ा इंपोर्टेंट है याद रख लेना ओदक ओदक दुरग का सबसे परशिद एक्जामपल है ये क्यूशन पूछा गया है तो याद रखना ओदक दुरग का मतलब होता है वहे दुरग जिसके चारों और जल हो वो कौन सा दुरग के लाता है ओदक दुरग और ओदक दुरग का परशिद एक्जामपल है गागरोन का किला क्यूंकि गागर जिसके चारों और परीदी मतलब परकोटा हो वो पारीद दुरग में है एक है पारिक जिसके चारों और क्या हो खाई हो इसका बेस्ट एक्जामपल है आपके सामने लोहागड भरत पूरवाड़ा जहां पर जिसके अंदर सुजान गंगा नेर बेती है वह याद रखेंगे ध नमबर 92 हल्दीगाटी का युद किश्वरस में लड़ा गया है अब जब भी पढ़ाते हैं तो इस्टुडेंट पूश्टा है सर कब हुआ है अठारा जून लिख हूँ या एकीश जून पेटी का बाब ना तो अठारा पूचे ना एकीश पूचे शिदा काई पूचे सन पूचे और इशी तरीके से हमेशा कौण कौण से युद याद रखेंगे तो एक तो याद रखेंगे खानवा का युद 17 मार्च 1527 में हुआ था ये भी सन से पूचता है शिदा शिदा इ अल्दी गाटी तो परसीद है पंद्रा सुची हेतर के अंदर एक इश्री परकार गिरी शुमेल का युद भी याद रखेंगे ये भी 1545 के अंदर पूचता है के बार इसके अलावात तराइन के दोनों युद याद रखेंगे फस्ट 1101 के अंदर और चेकेंड 1102 मतलब इन अल्य लीडल के अंदर लडा गया युद यह अगला केशन 93 से बिश्ट नमर 93 उचा गया है chip नि लिखित में से किश्व ऺधान की अनुसार राज बूटों की उत्पति अगनी कुंड से हुई है पताई निम लिखित में शेकिष्विद्वान के अनुसार राजपुतों की उत्पती अगनी कुंड से हुई है शिरी गोरी शंकर ओजा, डॉक्टर गोपिना सर्मा, कवी चंद बर्दाई या डॉक्टर दशरत शर्मा पताई इसका आंस्वर क्या होगा देखिए अगनी कुंड एक गुरू थे जिनका नाम था गुरू वशिष्ट अब कहते हैं कि गुरू वशिष्ट ने आबू परवत पर कहां पर? आबू परवत पर एक अगनी कुंड यग्ये किया था और इसी अगनी कुंड से चार वीर राथपूद जात्या निकली थी जिसमें परतिहार, परमार, सालू के और चोहान करम से याद अकना है और ये जानकारी शारिक शारी हमें देता है कौन सी पुस्तक याद अकना पर्थ्वी राज राशो के बारे में पर्थ्वी राज राशो के अंदर ये सारी शारी जानकारी है और पर्थ्वी राज राशो के जो लेखक है उनका नाम है चंद बर्दाई चंद बर्दाई आप सभी जानते हैं चंद बर्दाई पर्थ्वी राज तर्तिय हैं उनके अच्छे शखा हुआ करते थे, मित्र हुआ करते थे, दोस्त हुआ करते थे, जिनके बारे में कहा जाता है कि चंदर बर्दाई और पर्थ्विराज दर्ते हैं, इनका जनम भी एक ही दिन हुआ था और इनकी मर्त्यू भी दोनों की एक ही दिन हुई थी, ये है वोई, औ चंद्र बर्दाई जिनकी पुछ तत्र पर फिराज रासओ और इनको पूर्ण लिखा दा किस्ने या दखना चंद्र बर्दाई का ये पुत्तर है जिसका नाम है यह जळान और एक इतियास के अंदर कलने या दखना यह जलहन है एक कलन है कलने राश तरंगी नहीं लिखी है जिसके अंदर किसका इतियास है या दखना कश्मीर का और इसको पूरा किया था जलन ने यहां पर ऑप्शन नमबर चीज करेक्ट टांस्वर है तलिए बिल्कुल शाबाज शाबाज शीश्रीव भई सभी के बहुती शांदार सी रही तैंटलिये साथी अगला क्यूशन क्यूशन नमर 94 अच्छा क्यूशन है बताई यह फटावट राजस्तान के शंद्रब में पिला पॉम्चा है पॉम्चा है तीन है हैं कि पॉम्चा गिता है पॉम्चा तीन है कोणषए एक फिला है कर coinc एक ए मिलाबी है और एक है नीड्र कावमचा है आपनिये शुना कभी है इलुम्चा को पॉम्चा तीन ही परसीदे पॉम्चों से जब क्यूशन आएगा तो इशी परकार चाहेगा पिल्ला पॉम्चा बताओ ये है क्या लोग इत है लोग नर्तिये हैं पेंटिंग है या कपड़ा है फटावड बताई ये अरशाब बास प्रेम रूप कमार परभू घरिमा हनुमा पॉम्चा क्या है या दखना कपड़ा पॉम्चा होता है घुला भी पॉम्चा ये पर्तिक माना जाता है वसट की वर्दीका इसलिए जब पुत्तर जनम लेता हैं沒關係 और जब घर के अंदर लक्षमी आती है यानि कि जब पुत्री जनम लेती है तब कौन सा पॉंचा ओड़ा जाता है तो या दखना गुलाभी पॉंचा पिल्ला पॉम्चा सरवादिक कोण सी जाती की महिलाएं ओडती है तो याद अखना जाट महिलाओं दुवारा ये क्यूशन पुछा गया है भई सरवादिक पिल्ला पॉम्चा ओडने वाली महिलाएं है तो याद अखना जाट महिलाएं तो जब पुत्र जनम लेता है तब पिल्लरव सेखाव ठीगा उप्सिन नमबर सी करेक्ट लो sound नर्तिये पताई ये वालर नर्तिये देखिए तब से पहले तो वालर नर्तिये परशित कहां का है याद रखना शीरोई का और इसकी एक विशेष्टा है वालर नर्तिये वे नर्तिये है जो बिना वाद्ययंतर के किया जाता है अच्छा क्यूशन ये भी बनता है बिना वाद् और दियकों कहा गया है गराश की होग मर्सित क्वंधर Πड़ा रहा है आपको श्राश की क्या कहा गया है विंघ विफिजीन गुमरैं तो बड़ी परशिद है तो गराश की कि गुम्मर कि नर्टिय को या दखना वालर नर्टिय में यह हाद के अंदर तल्वार शाता यह इस परकार से लेकर जो नर्टिय किया जाता है वह कोण सा है वालर अच्छा कुशन है अगला किुशन चॉम से अच्छे आये इस पेपर में यह लीजिए 96 नमबर क्यूशन आपके सामने पुछा गया है निम्न में से कौन सा अबुशन कान पर पहना जाता है कान पर पहना जाने वाला है टिका तोटी पुली या रिम्जोड कान पर लेंग्वेज को पकड़ना है कान पर पहना जाता है पताइए आप में से हाँ बिल्कुल वाला नर्ति और वाल राकर से बिल्कुल सही शाबाज परें पताईए कौन सा अबुशन कान पर पहना जाता है और क्या संजु विष्णु बुल्ली बता रहे हैं अरे कम से कम में सोचा मैं छोटी पड़ी बेन ने जो भी हमारे शाहत हैं वो तो सही बताएगी बताईगी बताईगी बताईए कान पर अरे शाबाज पुजा रितेश घरीमा अच्छा हितेश संजु भाटी साबाज आवाज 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 तोटी तोटियां हुए तोटिया देख जिवार कान में है के कान पर है देखना ठीक है तोटी भाई आप्सिन नंबर शीज करेक नास और बिल्कुल सही है बिल्कुल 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 सलिए यह तो वन लाइनर फैक्ट है वई याद अखने आपको तलिए अगला नाइन टीशेवन दुंगरपुर वेबांसवाड़ा शेत्र में कौन सी भासा बोली जाती है मारवाड़ी वागड़ी मेवाती या धुंड़ाड़ी पताइए अगर नहीं आ रहा है तो कोई दिकत नहीं है मेप के लोकेशन के अनुशार इसका आंस्वर आप आराम से बता सकते हैं क्या दुंगरपुर वागड़ा राजस्तान के पूरी भाग में नहीं यह इस राजस्तान के मेप के अंदर यहां पर है आपके वागड़ा यह शेत्र ही कहलाता है वागड़ वागण सबद बना है वाग से, वाग कार्थ होता है पहड़ी या डूंगर, वेशेतर जहांपर सर्वादिक पहड़ी या वे डूंगर है, लगा कि जाउसा होगा, और साउसा होगा, लगार सी इस सौर्षर स्म tourists अगर कार्षर यहां से एक पैक्त और यार दखना है, एक्जामनेर पूस्ता है निम्न मेंसे वेह भासा जिस पर सरवादिक गुजराती परभाव दिखता है तो देखिए यहां पर है डूंगरपूर और मासवाड़ा और यहां पर गुजरात राज्ये है यहां पर गुजरात है यहां पर MP है यहां पर UP है यहां पर आपके हरियान है यहां पर पंजाब है तो वागड़ी भाषा पर याद अगना सरवादिक गुजराती भाषा का अभी परवाव में दिखाई देता है तो दो क्यूशन अच्छे हैं यह कि के अगला क्यूशन है किसे नमबर नाइन्टी एट कुछा गया है नमलिखित में से कौन सा इस्तल धुलकोट भी कहा जाता है देखे धुलकोट विराटनगर है काली बंगा है आहाड है या फिर पिल्ली बंगा है बताई धुलकोट भूल का मतलब आप जानते है रेत जहां पर रेत के टिल्ले ओशकते है कौन सा है विराट नगर है काली बंगा है अहाड है या फिर पिल्ली बंगा देखिए तब से पहले तो आप बता दीजिए अच्छा चिंटू क्यूशन बिल्कुल गरिमा असराज प्रेम दिनेश कालूराम समता अंजू सोनिया बिल्कुल साबास वेश अभी के देखिए बिल्कुल यह है आपके कौन सा अहाड अहाड सब्यता अहाड सब्यता कहां पर है तो हमने नदी के किनारे है आयड नदी के किनारे होज किस ने की है तो अक्षे कीर्थी व्यास ने की थी कब की थी 1953 के अंदर और यह जो अहाड है इसे इस्तानिय भासा में ही क्या कहा जाता है याद अखना धुलकोट क्या कहा जाता है धुलकोट और वेसे भी आहाड को कहा जाता है महाशत्यों का तिल्1ौ क्या कहा जाता है महाशत्यों का तिल्1 और अभी जिश्ट बीश दिन पहले आपको पता हो तो उद्धेपुर के अंदर आग लगी थी यह वही आहड है जहां पर अभी आग लगी थी वर्तमान के अंदर बाकि आप जानते हैं कि आहड को क्या बोला जाता है याद अखना तामर्वती नगरी बोला जाता इसे क्योंकि यहां से हमें तांबे के उशेश मिले वेसे तामर्यूगिन सब्यता की जन्नीतों किसे बोलते था बई एचे डी सांकलिया हश्मुक धिरजलाल सांकलिया पुन्हा विश्विद्दाले के प्रोपेशर हुआ करते थे जिनके शाय तकी थी आस्टेल्या की मेलब्रन यूनियूर्शिटी ने तली अगला क्यूशन 99 पूंग नंबर क्यूशन आपके सामने पुछा गया है यहां पर पुछा गया है परत्विराज विजे के लेखक जयानक है सूर्यमल मिस्रण है मुनोत नैन्सी है या चंद्रवर्दाई सूर्यमल मिस्रण की जब बात होगी तो दो पुस्तक हैं आपके जहन में आएगी एक तो वश्बाशकर है और एक है आपके वीर शत्साइग के यही है और बाकी सूर्यमल मिस्रण को क्या बोलते हैं राज्ज कई अठारा सो सत्ताउं की करांति को अपने आंखों से देखने वाले इत्यासकार थे सूर्यमल भीकी तो परत्विराज राशो लिकी है पर्थिराज राशो मुणोत नेंडसी आप सभी जानते हैं एक तो लिकी है आपके नेंडशीरी ख्यात राजस्तान की शब्षे प्राचिन ख्यात दूसरा लिका है गरंत मारवाडरा परगनारी विगत जिसे बोला जाता है राजस्तान का घजेटियर क्यूंकि इसी मारवाड परगनारी विगत के अंदर मुनोत नेंची ने सर्व趣 परत्म अपने राजस्तान में जन गल्णा की थी इसी लिए उनोत नेंची को कहा जाता है राजस्तान में जन गणना का अग्रज और इन्हीं दो घरंतों के कारण मुंशी देवी परसाद ने मुनोत नेंशी को कहा है राजस्तान का अबुल फजल वाकी कौन बचे जयानक बिल्कुल जयानक भट पुरा नाम है इनका जिनोंने किसकी रचना की थी पर्थ्विराज विजे और ये वो ही जयानक भट है जिनोंने चोहानवस के एक महानशाशक जिनका नाम होता है विगराज चतुर्थ उनको कवी या कटी बांदों की उपादी दी थी ये भी आप इतियास में के अंदर पढ़ चुके हैं तो याद रखेंगे कौन है पर फिर आज विजे के हैं जयानक बट जयानक बट वोई जिन ने वहां बिल्कुल साबास विगरा जिनने कहा जाता है भिलों का गुरू और जिनका जनम हुआ था 1858 के अंदर कहां पर वा था पाश्या गराम के पंजारा परिवार में गोविंध गिरी के नर्तत्व में भील अंदोलन को दबाने के लिए मान गड़ का जन शार किश वरस हुआ था मान गड़ पहाड़ी आपको याद आ रही है मान गड़ पहाडी हत्याकान मान गड़ पहाडी का हत्याकान यह मान गड़ पहाडी कहां पर है याद अखना बांश्वाडा के अंदर यहां पर कहते हैं कि गोविंद गिरी के साथ में मिलकर कम से कम 2000 से लेकर 25 भीलों की एक मिटिंग चल रही थी और यह चल रही थी आपके कब तो याद रखेंगे 17 नवंबर 1913 के अंदर जहां पड़ मेवाड भील कोर ने गोलियां चलाई थी 17 नवंबर 1913 के अंदर जिस पर जिस पर याद रखना मेवाड भील कोर ने क्या चलाई थी अंदा दुन गोलियां जिसके अंदर 1500 भील सहीद होगे थे याद रखना कितने 1500 भील सहीद होगे थे इसलिए मानगड पहड़ी का जो हत्याकांड है यही कहलाता है आपके राजस्ता राजस्तान का जलिया वाला बाग हत्याकांड राजस्तान का जलिया वाला याद अखना क्या कहलाता है बाग हत्याकांड हाँ अब आप यह जरूर कहेंगे कि सर जलिया वाला बाग हत्याकांड तो 1919 में हुआ था तो फिर इसे कैसे संक्या है याद रखेंगे इसे ही कहा जा करता है अपने राजस्तान का जलिया वाला बाग हत्याकान घटना है साथियों 17 नॉवंबर 1913 किलियर विल्कुल भी सब्सक्राइब के सावाज कि अच्छा पेरिंगा कर देंगे अपने साथ में अच्छे इच्ट्व एक तो आप करेंगे चलिए साथियों इस पेपर में क्यूशन अच्छा आये थे ले exercise का पेपर है यह पशुधन शाय का टेपर कोई भी हो अपने दो पूराने पेपर सोल कर रहें जिस राजस्तान जिक्के की क्यूशन आते हैं चलिए क्यूशन नंबर 101 आपके सामने यह रहा क्यूशन नंबर 101 अच्छा क्यूशन है आराम से पढ़नार उसके बाद में आश्वर देना और बहुत इजी भी है उच्छा गया है राजस्तान के निम्निक कौन सा एक भोतिक सर्वादिक्षेत्र फलवाडा है वाई सर्वादिक्षेत्र फलवाडा देखिए आप सभी जानते हैं कि राजस्तान पर्मुक रूप से चार भोतिक परदेशों में बंटा है कि इतने भोतिक परदेशों के अंदर बंटा है चार देख लिए आराम से कौन-कौन से एक्जा सबसे प्राचीन है वो तो है आपके अरावली सबसे प्राचीन कौन सा है अरावली जबकि मरुस्तल क्या है याद अखना शब्षे नवीन अब यहां पर शेत्रफल की बात करते हैं तो राज्ये का जो शेत्रफल है उसके कुल अब यहां पर शेत्रफली पर शेत्रफल का 61.11 पर तो क्या है याद अखना मुरुस्तल 9.2020 पर क्या है याद अरावली थिपाज्टान है आप पर इग्यारा तो पूछा गया सरवादिक तो सरवादिक आ बताई देंगे और नमबर शीज करेक्ट आंस्वर उत्तर पस्चिमी मरुस्तलिय परदेश और साथ में प्राचीन और नवीन याद रखना आप में से जो पुलीस और वन्रक्सक वनपाल देंगे ना हंडेड़ परशेंट पूछता है यह कि सबसे नवीन कौन सा और सबसे प्राचीन कौन सा है यहांसे रिलेटेट कोई ना कोई फेक्ट आपको वह जरूर पूछता है तो यह बिलकुल साबाश भेश हभीग है बिलकुल साबाश यहां पर जो मिट्टी है वह आपके रेतिली या बलोई मिट्टी पाई जाती है यहां पर अरावलिक के अंदर परवत्य मिट्टी है यहां मेदान के अंदर जलोड मिट्टी है जबकि पठार के अंदर काली मिट्टी है जो कपाश के लिए उप्योगे बातें आप जानते हैं और शिख णंदो लिखेशन नमर एक सो दो पूच़ रहा है व्डिया पथार उडिया पथार कहां पर है देखे लिए पथार कि है पूडिया पथार की उन्चय 언니 है 1360 मिटर, कितनी है साथी, 1360 मिटर, राज्ये का सरवोच पठार है ये, राज्ये का सबसे उंचा पठार है ये, सरवोच पठार जिसकी उंचा ही है, 1360 मिटर, और ये कहां पर है, तो याद अखना शीरोई के अंदर, इसके अलाव भी कुछ याद अखना है, जैसे आपको मेसा का पठार जिसका आकार टोपी नुमा है ये कहां पर है चितोडगड के अंदर इसके अलाभा आपको याद अकना है वो याद अकना है लसाडिया का पठार राज्ये का सबसे उबडखाबड पठार है ये है आपके उदेपूर के अंदर कहां पर है उदेपुर के अंदर वेरी इंपोर्टेंट ये भी आप याद रखेंगे इसके अलावा उप्परमाल का पठार भूराट का पठार भूमट का पठार उसको लेकर हमने चर्चा के यह बार कर रखी ठीक है तो ऑफ्टर नंबर शीज करेक्ट टांसवर किल प्रतिक परदेश से बनते हैं एक वन शे बनते हैं एक आपके जलवायु शे बनते हैं एक करशी शे और एक खनीज मतलब यहां से हमेशा थोटीकल कुशन पूछता है जैसे देखिए यह कोई फैक्ट नहीं पूछता है उचा गया है निम्ण में से कौन सा राजस्तान की ज बिरने वाले कारक तो यह सभी हैं समुंदर से दूरी हो समुंदर तल से उन्च ही हो तापमान वनस्पति लेकिन आधार भूत कि उसके आधार के बिना हम राजस्तान की जलवायू नहीं निकाल सकते तो इसे राजस्तान की जल्वायू तो आप सभी जान देंगे कौन सी है उपोशन कटी बंदिये है उपोशन कटी बंदिये जल्वायू और राजस्तान जियोग्रापी का सबसे और सबसे अच्छा और सबसे इजी टोपिक है राजस्तान की जल्वायू आप सभी ने पढ़ र आजस्तान की जलवायू को परभावित करने वाला आधार है वो तापमान है या दखना कौन सा है तापमान आप्शन नमबर सीज करेक्ट टांसवर आधार तापमान के बिना कुछ नहीं है यह आधार है वही तलिये साथी अगला क्युशन देखते हैं क्युशन नमर 104 आपके सामने क्युशन नमर 104 204 को उचा गया है राजस्तान में मुर्रुस्तली करण की सब्से परभावी परकिर्या कोण सी है वनस्पति अवनियन जल अप्वरदन पवन अप्वरदन या जल शंचेन राजस्तान में मरुस्तली करण मरुस्तली करण वनस्पती अवनेन है जल अपड़न है पवन है या जल शंचेन बताइए राजस्तान में मरुस्तली करण अब सिंपल सी बात है जल तो है भी नहीं वेशे भी क्या करेगे जल से वनस्पती तो वेशे भी नहीं है वची क्या है एक हवा है वहाँ पर तो याद रखेंगे राजस्तान में मरुस्तली करण का शब्षे परभावी परकीर्या है पवन अप्वर्दन मरुस्तल के अंदर पवन अप्वर्दन होता है अप्वर्दन का मतलब क्या होता है याद है आपको अप्वर्दन का मतलब होता है मिट्टी का इस्तानांत्रन होना और मरुस्तल के अंदर मिटी का इस्तान आंतर जल से नावनिश्पति से होता है के विल कहां से होता है वायू से मतलब पवन से परभावित है मरुस्तल ठीक है पवन अपवर्दन बिल्कुल रतलाल बिल्कुल सही है बासवाडा से बिल्कुल सही जवाब आ रहा है बिल्कुल स दोरान सरवादिक बाजरे का उत्पादन निम्न में से किस जिल्ले में किया जाता है आप इसको छोड़िए आप वर्तमान में बताइए राजस्तान में अभी का कुछन आ जाए सपोस्देन ऐसे कि राजस्तान में वर्तमान के दोरान सरवादिक बाजरे का उत्पादन निम्न आप करिए फटापट शेयर करना भी ना पूल है कि बताए यह कि वाज़ आधा आधा बाज़ा से एक तो बाज़ा अनुशनदान के अंदर याद रखेंगे कि विट्टे सबस्क्राइब जानते हैं बाज़ा अनुशनदान के अंदर बाड्मेर में हैं काँ पर है बाडमेर में और बाजरा शरवादिक याद रखना अलवर में है इस बार अलवर और जैपूर तूसरे नमबर पर जैपूर है पस्ट पर कौन है अलवर ऑप्सन नमबर शीज करेक्ट टांसवर ठीक है और वेशे भी पूछे के भारत में बाजरा की दरिश्टिश है आप हाँ पाज राम पाहा रायडा में मतलब तो इसरसों में आप हाँ लीकुल बिलकुल और एक जोद पूर के अंदर भी बिलकुल सही चलिए अगला कुशन नम्र 106 कि तुसन Dalam 106 कि निम्न कित में से कौन सी भेढ़ एंदेगे है थे तेरा नम्बर पेपर सॉल कर रहे है और हमेशां भेड़ से क्यूशन आ रहा है तो भेड़ को तो बस मतलब छोड़ने ही नहीं है भेड़ को पकड़ लेना है कि भेड़ की पर जाती भारतिये मेरीनों के नाम से जाने जाती है ऐसी कोण सी भेड़ की नशल है जिसे भारत की मेरीनों कहा जाता है पगरा फोनाड के नाम से किसे जाना गया भई फटावड बताई ये और एक वो परशित की उसन तो बार-बार रिपीट हुई रहा है कौन सा भेड परजनन वे उन अनुसंदान के अंदर अब तो ये याद हो गया होगा आपको हो गया तो कमेंट गरिये फटावड कहां पर है ये भेड परजनन वे उन अनुसंदान के अंदर कहां पर है वई बाकि बिलकुल सभी के राइट है बिलकुल बिलकुल चोकला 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 बिल्कुल चाहिए वई चोकला भेड है इसे कहा गया है भारत की मेरी नो बाकि जो शोनाडी है इसे चन्नो थरक आ जाता है क्यूंकि जब यह तरती है न तो इसके जो कान है वो छू जाते हैं ऐसे कुछ बाते हैं यहां पर अरशावास बिल्कुल भेड पर जनर वे उन अनु 107 कि पुशन नमर 107 है निम्न कित में से परताबगड जिल्ले में कौन सी बहुद्धिश्य परियोजना इस्तित है परताबगड में जमई परियोजना जाखम परियोजना माही बजाशागर या बिशलपुर अब परताबगड की बात है तो आप सभी जानते हैं कि यह फिए नाम क्या है जाखम नदी का जो उद्गम होता है कहां से याद रखेंगे माता की पहाड़ यां इसी जाखं नदी पर एक बांद बना हुए है नाम क्या है जाखं बांद और जाखं बांद की विशेष्था राज्य का सबसे उन्चा बांद है यह, سबसे उन्चा बांद, 81 मिटर है यह, कहां पर है परताब गड़ में, जाखं नदी की दो सायक नदियां हैं, एक तो करमई और दूसरी है शर्माई ये दो इसकी क्या है साइग नदिया इशी नदी पर एक परियोजना बनी हुई है जिसका नाम क्या है याद अखना जाखम परियोजना जिसका परियोग पेजल शिंचाई सभी में होता है ऑप्सन नंबर बीच करेक्ट ट्रांसफर है ये तो चलिए चलिए बिल्कुल शाबाश शाबाश भई शभी के राइटे लिए अच्छा फैक्त था तलिए बात करते हैं अगले क्यूशन को लेकर थोड़े से क्यूशन और बचे हैं 12 और बचे हैं तेकिए लिज्ये क्यूशन नमर 108 क्यूशन नमर 108 आपके सामने पुछा गया है मोरीजजा बानोला थनन शेत्तर इसके लिए परशिद है मोरीजजा बानोला देखिए को पोरीजजा बानोला ताबला शिंगाना नीमला राइशेला नाथ्रा की पाल नाथ्रा की पाल फुर हुंडेर फुर हुंडेर ये सारेक सारे किष्ट के लिए हैं बिलकुल वैश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वाश्वा 함तने लाकर फैसों रहाँ साथिक्हें पूंड़र फॉप्ष पूंडेर के अंदर यह अचे masih जाइसकों पूछब फॉच्ञा ला। दाबला शिंगाना, मोरिजा बानोला, नीमला राइशेला, नाथ्रा की पाल, वेत्थूर हुंडेर ठीक है? याद रखना लोहे का सरवादिक उत्पादन मोरिजा बानोला से होता है कुछा जाए सरवादिक भंडार तो नाथ्रा की पाल, वेत्थूर हुंडेर तरवादिक भंडार यहां पर हैं और उत्पादन मोरिजा बानोला से होता है ठीक है तलिए चले बिल्कुल शाबाश होई शबीक है तलिए अगला कुशन कुशन नमर 109 और ये भी आपको जैपुर्शे आगरा राष्टी राजमारक 11 का नया नमबर क्या है साथी फिर कह रहा हूँ एनेच जो भी पढ़ना है वो 2019 के अंदर परिवर्तन हो गया है सभी को पता है ना परिवर्तन हो गया है उत्तर से टक्षिन की ओर एनेच चलते हैं उनके नाम अब सब्संग्या में है मतलब एनेचज 2 है एनेच 4 है जो की पस्पलाइक की ओर चलते हैं उनके नाम अबन वितित्स मर्थ लिखाया में हो गए हैं जैसे एने यह संट बन है एनर स्थरी है यह 2019 की 1990 है और जाने की यह और आगा सबसे लंबा तो सारे सारे चेंजमेंट हो गए हैं तो यह आप नई रिपोर्ट जरूर पड़े विसका आंस्वर तो ना तो याद रखना है ना देना है आपकी इसका राइट आस्वर एने जिकीस है आपको नया पड़ना है तलिए अगला किशन जसलमेर जिल्ले में पालिवाल ब्रहमनों दुवारा चुरू की गई प्रागत जल शरक्षन की विद्धी कौन सी है भई पालिवाल देखिए पालिवाल ब्रहमनों दुवारा आप सभी जानते हैं कि पालिवाल ब्रहमनों दुवारा पंदर्वी शताबदी में कब पंदर्व तोंबी जश्लमेर के अंदर 500 से अधिक क्या है उसके अंदर करशी होती है इसलिए इसे नाम दे दिया गया है का कईन कर्शी बर कना क्या कहा जाता है कर्षी इसका पुरा-पुरा स्मस्वन कहां से है जश्लमेर में और एक्जामिन ने ये भी पूचा है एक्जामिन ने एक बार ऐसे पूचा कि टांक का नाड़ा वे खडीन क्या है तो याद अखना राजस्तान के अंदर प्रमप्रागत जल शरेक्षन के श्रोत हैं कुछन ऐसे भी पूच रखा एक्जामिन ने तलिए शातियों क्यूश शपेद बाग हरा कबुतर या फिर कोवा देखिए शरिश का अलवर की बात होगी तो दो अभ्यारन आएंगे हमारे सामने अलवर की बात होगी तो दो अभ्यारन कौण कौण से एक तो देखिए शरिश का अभ्यारन एक तो है कौण सा शरिश का अभ्यारन और दूसरा है आ यादखना अलवर के अंदर सरिश का यह अभियारन है यह तो राज्य का सबसे चोटा है राज्य का सबसे चोटा अभियारन है यादखना जो बनाई ही था 2012 के अंदर मातर तीन पर किलोमेटर के अंदर सरिश का जो अभियारन अलवर के अंदर यह परशिद है यह है आपके हरे कबूत्रों के लिए याद अखना और एक चीज और याद अखना हरे कबूत्रों के शाथ में हरे गर्दन वाले तोत्तों के लिए भी यही परसिद है हरे गर्दन वाले तोत्ते भी कहां के परसिद है तो याद अखना शरिश का अभियान अलवर मतलब option अभसर अभिके राइट बहुत ही शांदार अफर लूंबर यजे करेक्ट असवर तलियों शाती स्थी कुशन नंबर 12 कि युशन नंबर 12 आपके सामने ये रहा कि ध्यू व्हशन नंबर 12 है इस टेट ओफारेच स्थीपोर्ट 2017 नहीं 2010 में झालग है पर्तिक दो वरसों साती हम वन रिपोर्ट 2019 की बात करेंगे वन रिपोर्ट 2019 यहां पर परशासनिक वर्गीकर्ण है वनों का और आप सभी जानते हैं कि वनों का जो परशासनिक वर्गीकर्ण है वो तीन भागों में हैं कौन कौन सा है एक तो होता है आरक्षित वन आरक्षित वन वे होते हैं वे वन जिसके अंदर किशी भी परकार का हस्त शेप नहीं होता है मानव का आरक्षित तूसरा है रक्षित वन रक्षित वन का मतलब कुछ छूट दी जाती है और नमबर तीन है अउगीकर्थ वन तो प् पॉइंट चोशट और जिसके अंदर अवगीकर्थ है से पॉइंट पत्चीस यह वन रिपोर्ट है 2019 इसके अनुसार राइट ऑप्शन होगा ऑप्शन नमबर बीच करेक्ट आंस्वर यह नई रिपोर्ट है प्रति एक दो साल के अंदर रिपोर्ट आती आपको पता हिए ना सब्सक्राइब आधा यह 17bach में कोई जादा फरक नहीं है तक है अगला इसक्प ही अगला क्यूशन है राजस्तान के गनिमْ लिखित में से कौन से जिलों में लाल लोमी मिटी पाई आती है लाल लोमी मिटी याद है हमने कह रहा है राजस्तान के सबसे निचे मतलब राजस्तान के दक्शिन भाग में कौन सी मिटी है यहां पर यहां सबिन है किसके लिए है मक्का के लिए तो देख लीजिए दक्षिन में है शीरोई और पाली दक्षिन rush में नहीं आते हैं स्वाइ मादेपूर और करोली भी नहीं आते हैं कोता बुंदिमेद् वैसे भी काली स्वाव्सीन Kitchen में यहां पर लाल लोमी लाल चिकनी मिट्टी पाई जाती है जो किसके लिए है मक्का के लिए ठीक है तो याद रखेंगे तक्षिन बिल्कुल भशा भी के राइट है सावाश तलिए क्यूशन नमबर नेक्स्ट उचा गया है निम्न में से कौनशी नदी बंगाल की खाड़ी के अफवा तंतर में शमलित नहीं है आजकल ये क्यूशन जादा आ रहे हैं ऐसे क्यूशनों को आपड़े के निम्न में से वहे नदियां जो अरब सागर का भाग नहीं है निम कोंशी चुम्बल की हिसा ये कॉनसी है बनास लाशन की हिसाइग नदी कॉंशी है यादखना परवन इसके अलाव पारवत्जी नदी और इसके अलवा आप जानते हैं शीप नदी ये शारिक सार्त कि है चले कोईनास जो नदी FPT मिल्कूल शाबास एक है माही सौम जाखम अन्याश चाप मोरें ये सारिक सारिक स्केयर माही की option नमबर टीज करेक्ट आंस्वर क्युंकि माही जो नदी है ये आपके जाकर गishna की समें हमबात की खाडी में और कंबात की काड़ी है अरब शागर का भाग ना की बंगाल की कारी का subject आपकोल शाबास भई सद्ये में आट कि उसन से नममर अफंपढ राक्युषा यौर पूच रहा है फ कि पंदारा में क्यूशन आपके सामने है और पूच रहा है राजस्तान राज्ये की शिम्मा राजस्तान राज्य की शिम्मा को इस पर्स करने वाले भारते राज्यों की संग्या कितनी हैं मतलब राजस्तान के शाथ में कितने राज्य शिम्मा लगाते हैं यह पूछ रहा है पंजाब हरियाना यूपी MP और गुजरात गुजरात 2022 MP 1600 यह आपके यूपी लगाता है 877 हरियाना बारा बाशट और पंजाब लगाता है 89 यह दो जिल्लों के साथ में यह शाथ यह दो जिल्लों के साथ में यह 10 और यह 6 कितने हो गए 5 ऑप्शन नमबर बीच करेक्ट टांसवर बिल्कुल वैशावास तलिए क्यूशन नमबर 116 कि अराम से पढ़िए पूच रह है यहाँ पर जिल्ले है और यहाँ पर शिशा जस्ता की खाने है उद्यपूर के अंदर राजपूर दरीबा है भीलवाड़ा के अंदर रामपूर अगुचा है स्वाई मादेपूर के अंदर चोत का बरवड़ा है विकानेर के अंदर जामशर है यहां पर यह लिखना ही नहीं था यहां पर जिल्ला और यहां पर केवल शेत्र लिखना था अब सिसा जस्ता का यह जामसर में जिप समय मतलब examiner paper के अंदर धंक्षे 44 की उशन नहीं बना सकता वड़ी अजीब सी बाद, यह विडमना की बात है जो examiner paper बनाने वाड़ा है वो एक paper से धंक्षे नहीं बना सकता अब देखिए विकानेर के अंदर जाम सरिस्तान है, जिपसम के लिए परशिद है, स्वाई मादेपूर के अंदर चोट का बरवड़ा ये भी सई है भीलवाड़ा अंदर रामपूर अगुचा है ये जो राजपूर दरीबा है ये उदेपूर में नहीं है ये राजसमंद में है ये कहां पर है राजसमंद के अंदर ये गलत है लेकिन इसको डिलिट कर दिया क्यों कि या क्योंकि य एक्जामर एक पेपर साई डंग से नहीं बना सकता है बड़ी दुखी बाद है मतलब खनीज पढ़के जाएं बच्चे अच्छे से और आ भी रहा है कि राजपूर दरीबा राश्रमन्द में है उद्यपूर में नहीं है कि तो जीश्वर हुई हो लेकिन फिर रिजल्ट आई काम आती है पिछोला और आनाशागर कुलायत और पुष्कर जेशमन्द और राशमन्द पंचबद्रा या शिलिश एडजील पते यह हाँ अच्छा पेपर सेंटर के लिए अहां सही बात है क्या करें क्या कर सकते हैं देखो क्यूशन डिलीट होना यह स्टूडेन के लिए नुक्सान है फाइदा थोड़ी है कोई अब किसी को आ रहा होगा और किसी को नहीं आ रहा होगा जिसने अच्छे से घनीज बड़े उनके तो नुक्षान इवा जिफ्षम शरवादी कहां पर होता है जिफ्षम एशिया की सबसे बड़ी खान है वह है जामसर विक्कानेर में जिफ्षम की अब इसका राइट आंसर क्या होगा भई बिल्कुल शाबाज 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 शी जे संबंद और राज संबंद जे संबंद कहां पर है उदेपूर के अंदर है कहां पर है उदेपूर के अंदर निर्मान जेशिंग ने करवाया राज संबंद जील कहां पर है राजशम्मंद के अंदर, जिसका निर्मान राजशिंग ने करवाया, जानते हैं आप? जैसमंद और राजशम्मंद जील, ये दोनोंक दोनों से क्या होती है? शिंचाई याद रखना यह जो जैसमंद है यह आप सभी जानते हैं राजस्तान की सबसे बड़े मिठे पाने की जील है और जैसमंद जील टापू है यहां पर साथ टापू बाबा का भंगडा और प्यारी नामक टापू जबकि रासमंद जील की पाल पर बिना पती के सती गे क्यूशन और बचे हैं क्यूंकि इस पेपर में 40 ही क्यूशन आये थे देखिए अगला क्यूशन ऐसे क्यूशन जे गबराने की अवशक्ता नहीं यह बार बार बोल रहा हूं मैं जलवायू कर्शी जलवायू परदेश आये तो केवल पढ़ना है अच्छे से क्या पूच रहा है कि पूर्वी मेदान में कौन सा जिल्ला समलित नहीं किया जाता है पते ये फटापट कौन सा होगा इसका राइट आंस्वर पूर्वी मेदान में कौन सा जिल्ला शमलित नहीं है भरतपुर, धोलपुर, करोली और टॉंक मेप बनएए और मेप के अंदर जो जिल्ला आपको दूर दिखे बस वह इसका राइट है ओप्सन क्या है भरतपुर, लीजिये भरतपुर, ओप्सन क्या है दोलपुर, ये लीजिये दोलपुर, ओप्सन क्या है करोली, ये लीजिये करोली, आगे क्या है टॉंक, ये लीजिये टॉंक कौन सा विभेत दिख रहा आपको आप कहेंगे से टोंग अलग दिख रहा है तो ठोक दीजे टोंग को कर्षी जलवायू परदेश के जब भी ऐसे ओप्षन आए मेप बनाना है मेप के अंदर ओप्षन दर्शाना है एक आपको जो अलग दिखे वो इसका राइट आसर होगा भीड से एक अलग होगा वो यही है अच्छे टोपी करवा देंगे बिल्कुल योगेश ठीक करवा दें कोई लेकिन ऐसे भी आप सोल कर सकते हैं आपको यह कुछ भी आइडिया नहीं है तो ऐसे भी आप सोल कर सकते हैं तलिए युशन नमर 119 और क्लाश खत्म होने के बाद या वन्यजीव अभ्यान के अंदर किर्यान वित किया गया था भई फटावण बताई इस कांस्वर क्या होगा इंडिया एको डवलप्मेंट कारेकरम 1986-87 विश्वे बेंक के सयोग्षे था ये केवला देवी राष्ट्य उध्यान रन थंबू राष्ट्य उध्यान कुंबल इंडिया इको डवलप्मेंट कारेकरम 1986-87 चला था रन थंबूर राजस्तान का फस्ट नेशनल पारक है या दखना राजस्तान का पर्थम और राजस्तान की फस्ट पाग परियोजना भी यहीं पर शुरू हुई थी 1973 थरी के अंदर रन थंबू राष्ट्य उध्यान अच्छा क्यूशन आज के अपने सेशन का अंतिम क्यूशन और LSA के पेपर के अंदर आने वाड़ा ये भी अंतिम क्यूशन तलिए अच्छा क्यूशन है सुस्क सांगवान वन राजस्तान के निमलिकित में से किस जिल्ले में है सांगवान वन की जब बात आएगी ना तो तीन क्यूशन पूसता एक्जामिनर कौन कौन से याद कर लीजिए एक तो पूसता है कौन से शेत्र में है एक पूसता है कौन से जिल्ले में है और एक पू अब इनवे से दक्षिन से कौन सा जिला गंगानगर विकानेर कोटा या बाँस वाडा टो आप कहेंगे आंदर आसपास ber haz इंप्पोर्टाइंड शैत्र तो दक्षिन है जिला पूछ यार अभ्यान पूछ या दकनाश पूंट या शित्ता मठाल अभ्यार क्लास खत्म होने के बाद में कमेंड करके जरूर बताइए कि यह जो शेशन था पेपर का यह आपको कैसा लगा यह वैसे पशुदन सायक क्या पेपर था जिसके अंदर राजस्तान जिक्ये के के अंदर आपके इतियासे способ करती है इन में से सबसे ज्यादा क्यूशन आप सभी समझ गें होंगे तेरा प्रहें ये सरवाधिक जिग अरंए का वाकोका सा रहे हैं तरवाधिक का से जिग रपी से इतियास बहुत प्रहें कि मन कृशन हैंtur can के लिए हस्ते रहें मुश्कराते वे रहें लेकिन लक्षे की प्राप्ति तक रुक्य मत धन्यवाद राम राम साथ के लुक्य मत रदाश प्रापन माम साथ कि लुक्य मत रुक्य मत राम साथ कво के लिए राम मत रहें रा beginnings के लिए clever अवरे हैं कि नहीं साथ हैं ओторा है की उ़क्यों साथ झाल झाल